एक clutch में एक flywheel होता है जो सीखे crank shaft पर लगा होता है और इसलिए जब engine चल रहा होगा तब flywheel भी घुमेगा इसके बाद एक clutch plate होती है जो की steel से बनी होती है और इसके दोनों तरफ friction material लगा होता है क्लच प्लेट एक स्प्लाइन शाफ्ट पर लगी होती है और यह शाफ्ट पर आगे पीछे मूव कर सकती है यह स्प्लाइन शाफ्ट गेर बॉक्स का इंपुट शाफ्ट होता है और जब तक क्लच को डिसेंगेज नहीं कर दिया जाता है यह गेर बॉक्स को पावर ट्रांस्मिट करता रहता है मान लीजिए इंजन चल रहा है और इसलिए फ्लाइविल भी घूम रहा है अब अगर क्लच प्लेट को थोड़ा एक्शिल फोर्स लगा कर फ्लाइविल के कॉंटेक्ट में लाया जाए तो इन दोनों के बीच फ्रिक्शनल फोर्स लगना शुरू हो जाएगा और क्लच किरे क्लच प्लेट और फ्लाइविल एक ही स्पीड से घूमने लगते हैं जब फ्लाइविल और क्लच प्लेट एक ही स्पीड से घूमने लगते हैं तब यह आपस में स्लिप नहीं करते और हम कह सकते हैं कि क्लच पूरी तरह से एंगेजट है क्लच के एंगेजमेंट के लचीले धंग से क्लच कवर द्वारा सपोर्ट किया जाता है प्रेशर प्लेट पीछे की तरफ से रिट्रेक्टर क्लिप की मदद से डायफ्राम स्प्रिंग के बाहरी किनारों से जुड़ी होती है डायफ्राम स्प्रिंग एक डिस्क शेप का स्प्रिंग होता है जिसके बीच में एक छेद होता है और रेडियल डिरेक्शन में स्लोट्स बने होते हैं डायफ्राम स्प्रिंग का मोशन इसके दोनों तरफ लगे दो वायर रिंग्स के द्वारा फिक्स किया जाता है यह wire rings spring के बाहरी किनारे से थोड़ी ही दूरी पर लगे होते हैं और एक falcrum की तरह काम करते हैं इसलिए जब spring के center में actual force लगाया जाता है तो इसके बाहरी किनारे विप्रीत दिशा में चले जाते हैं और जब force हटा दिया जाता है तो spring वापस पहले वाली स्थिती में चला जाता है यह दो wiring रिवेट के द्वारा अपनी position पर fix किये जाते हैं और बदले में यह रिवेट clutch cover पर fix होते हैं क्योंकि pressure plate diaphragm spring से जूड़ी हुई है यह spring के बाहरी किनारे के साथ move करती है इस pressure plate diaphragm spring और cover की assembly को pressure plate assembly कहते हैं और यह fly wheel से bolts के द्वारा जूड़ी होती है इसलिए fly wheel और pressure plate assembly एक unit की तरह काम करते हैं और एक ही speed से घूमते हैं free condition में diaphragm spring कौन shape का होता है लेकिन जब cover को fly wheel से जोड़ा जाता है तब यहां लगबग flat shape में आ जाता है और यह pressure plate पर spring force लगाने लगता है इसी force के कारण pressure plate clutch plate को fly wheel पर दबा देती हैं और clutch plate पर दोनों तरफ से दबाब के कारण इस पर दोनों तरफ से frictional force लगता है और यह घूमती हैं जब clutch paddle दबाया जाता है एक clutch bearing diaphragm spring के center को अंदर की तरफ धकेलती है इसकी वजह से spring का बाहरी किनारा और इसलिए pressure plate बाहर की तरफ move करते हैं इसलिए clutch plate पर से दबाब हट जाता है और यह fly wheel से अलग हो जाती है इसलिए अब clutch plate से कोई power transmit नहीं हो रही है और engine transmission से अलग हो गया है जब clutch paddle को release कर दिया जाता है तो clutch plate fly wheel से वापस जुड़ जाती है और एक बार फिर से clutch से power transmit होने लग जाती है engine में fluctuation, अचानक से clutch engagement या दूसरे किसी जटके का transmission पर असर कम करने के लिए clutch plate में torsional spring दी जाती है gearbox का input shaft spline hub से जुड़ा होता है वहीं retainer plates clutch plate पर fix होती है hub इन दोनों retainer plates के बीच में लगाया जाता है और कुछ हद तक घूम सकता है torsional spring को लगाने के लिए slots दिये जाते है इस प्रकार जब clutch engage होता है तो clutch plate के घूमने के कारण पहले springs hub पर compress होती है और फिर यह hub पर force लगाने लगती है जिसके कारण hub घूमता है और इस प्रकार power smoothly gearbox को transfer हो जाती है जिसके कारण जाता है जाता हूमता है जाता है भी बाचार के लगाने के लगाने लगते है जाता है झाल झाल